नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका CP Smart Classes में। दोस्तों, TGT PGT के छात्रों के लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी है, ब्रेकिंग न्यूज़ है। 2013 का अगर आपने TGT PGT का इंटरव्यू दिया था तो आपके लिए ये खुशखबरी है, क्योंकि waiting list जारी कर दी गई है और आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया है। तो लिस्ट आप देखिए, क्या आपका नाम इसमें है। अगर आपका नाम इसमें है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा दोस्तों, और इस वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, क्योंकि बहुत ही बड़ी गुड न्यूज़ है आपकी, आपके लिए। और आप हो सकता है कि इंटरव्यू की इसमें तैयारी कर रहे हो, लेकिन पिछली वैकेंसी में ही अगर आपको नौकरी मिल जा रही है तो इससे बड़ी खबर क्या होगी। तो आइए देख लेते हैं क्या नोटिफिकेशन आया है। दोस्तों, यह नोटिफिकेशन आया है कार्यालय शिक्षा निदेशक माध्यमिक की तरफ से। 13 फरवरी आज का नोटिफिकेशन है, विज्ञप्ति है और इसमें लिखा हुआ है कि माननीय उच्च न्यायालय में योजित अवमानना याचिका संख्या दो सौ चौरानबे दो सौ दो हज़ार उन्नीस दिवाकर सिंह बनाम दिवाकांत शुक्ल, सचिव माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड प्रयागराज। तो इसमें यह लिखा हुआ है कि 17 दिसंबर 2019 को दिए गए निर्देश के क्रम में उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड प्रयागराज द्वारा विज्ञापित विज्ञापन संख्या एक बटे दो हज़ार तेरह, दो हज़ार तेरह का ये विज्ञापन है। इसमें जो चयनित अभ्यर्थी हैं, कतिपय कारणों से कार्यभार ग्रहण न करने के कारण मौलिक रूप से रिक्त पदों पर उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड नियमावली के व्यवस्थानुसार अवशेष पैनल वर्ग 1 और वर्ग 2 में संलग्न सूची में अंकित विषयों के सम्मुख अंकित कट ऑफ तक के अभ्यर्थी स्तंभ 7 में उल्लेखित तिथि को 1 बजे से अपराह्न 2 बजे के मध्य अपने समस्त शैक्षिक प्रशिक्षण एवं आरक्षण संबंधी मूल प्रमाण पत्रों एवं उसकी एक एक स्वप्रमाणित छाया प्रति के साथ कार्यालय शिक्षा निदेशक में उपस्थित हों। और इसमें एक चीज़ और लिखा हुआ है कि अगर आप एक बार में उपस्थित नहीं होते हैं तो आपको द्वितीय अवसर नहीं मिलेगा और ना ही किसी प्रकार का कोई प्रत्यावेदन ग्राह्य होगा, कोई एप्लीकेशन आपकी एक्सेप्ट नहीं की जाएगी। इसलिए इस वीडियो को शेयर कर दीजिए जिससे सबको जानकारी मिल जाए और ये न्यूज़ सभी तक पहुंच जाए। तो दोस्तों देखते हैं इसमें क्या लिखा हुआ है आगे। counceling हेतु कट ऑफ गुणांक, गुणांक के रूप में निकाल दिया गया है। यहाँ पे हिंदी के लिए सामान्य जाति का कट ऑफ ये दिया हुआ है। अन्य पिछड़ा वर्ग, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति का हिंदी में नहीं है और इनकी counceling 18 फरवरी को है। कला की 18 फरवरी को है, वाणिज्य की 18 फरवरी की है, शारीरिक शिक्षा, शारीरिक शिक्षा यहाँ तक कि 18 फरवरी को है। इसके बाद फिर विज्ञान आता है 19 फरवरी, 20 फरवरी, 21 फरवरी। बाकी विषय भी देख लीजिए आप लोग। और ये वर्ग 2 है, वर्ग 2 के विषय भी देख लीजिए।
इसके बाद इसमें डिटेल्स है, आपका नाम भी दिया गया है और जैसे मनोरमा तोमर हैं हिंदी में, पूजा त्रिपाठी हैं, दीपिका वर्मा हैं, नीलेश कुमारी हैं, कैटेगरी दी गई है और आपका कट ऑफ दिया गया है। तो सभी लोग अपना नाम देख लें अपने सब्जेक्ट के हिसाब से। अगर आपका नाम इसमें है तो दोस्तों एक बार कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर कीजिएगा कि आप किस सब्जेक्ट से हैं और आपका नाम कहाँ पर है। तो बहुत लंबी लिस्ट है ये, काफ़ी लोगों का इसमें हो गया है। अब आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाना है। तो दोस्तों ये थी आज की अपडेट। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ। धन्यवाद।